Whatsapp Meta AI features को कैसे रिमूव करें। जैसा कि दोस्तों आप देखिए यहाँ पर व्हाट्सअप में मेटा एआई फीचर्स है और यहाँ पर भी दोस्तों व्हाट्सअप का मेटा एआई वाला फीचर्स देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों मान लीजिए अगर आप इन फीचर्स को अपने व्हाट्सअप से हटाना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके सामने लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि आप ये व्हाट्सअप मेटा एआई फीचर्स को अपने व्हाट्सअप से कैसे परमानेंटली हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों को अपने व्हाट्सअप से मेटा एआई वाले फीचर्स को हमेशा के लिए हटाना है, परमानेंटली डिलीट करना है, तो उसके लिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अभी तक दोस्तों आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिएगा। पहली बार दोस्तों आप इस चैनल पर आए तो technical Sujeet ji को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों मैंने अपना व्हाट्सअप ओपन किया है। यहाँ पर दोस्तों देखिए मेरे व्हाट्सअप में व्हाट्सअप मेटा एआई वाला फीचर्स मिल गया है और यहाँ पर भी नीचे ये वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है। दोस्तों देखिए ये मैं आपको बता दूँ आखिर इन दोनों को आपको हटाना है तो कैसे हटेगा, लेकिन उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन दोनों का कितना बड़ा कितना बड़ा दोस्तों ये फीचर्स है, कितना बड़ा ये आपको फ़ायदा देगा, ये आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि आप इसको कैसे हटा सकते हैं, लेकिन एक बार दोस्तों मैं इसका फ़ायदा आपको बता देता हूं। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको ये वाला ऑप्शन मिल रहा है ना मेटा एआई, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप इनके चैट लिस्ट पे आ जाओगे। अब देखिए दोस्तों इसका फ़ायदा क्या है। दोस्तों व्हाट्सअप मेटा एआई एक ऐसा दोस्तों फीचर्स है ना जिससे दोस्तों आप ये मेटा एआई से आप दोस्तों कोई भी सवाल, दोस्तों आपके माइंड में कोई भी सवाल आता है, कोई भी सवाल, जी हाँ कोई भी सवाल दोस्तों क्वेश्चन आप इनसे पूछ सकते हैं और ये आपके हर सवाल का हंड्रेड परसेंट दोस्तों सही जवाब देंगे। कोई भी सवाल दोस्तों आप पूछ सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मेरे भाई आप देखो यहाँ पर मैंने इनसे चैट किया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैंने पूछा है हाय, तो इन्होंने हेलो बोला है। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए मैंने बोला है आप कैसे हैं, तो इन्होंने देखिए बताया हुआ है। अब देखिए दोस्तों मैंने थोड़ा एक इंटरेस्टिंग एक फनी टाइप का मैंने क्वेश्चन पूछ लिया। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैंने पूछा गर्लफ्रेंड कैसे पटाएं। यहाँ पे देखिए मैंने एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दोस्तों मैंने पूछ लिया। अब भैया यहाँ पर देखिए इन्होंने कितने सारे इसका एक इंटरेस्टिंग टॉपिक दे दिया कि अगर आप ये दस काम करोगे ना तो लड़की ऑटोमेटिक पट जाएगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों तो देखा, यानी आपके माइंड में कोई भी सवाल आता है ना मेरे भाई, आप मेटा एआई ये व्हाट्सअप से पूछ सकते हैं और ये आपको हंड्रेड परसेंट सही जवाब दे देगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए मैंने एक और क्वेश्चन पूछा कि बीवी अगर नाराज़ हो तो कैसे पटाएं, तो भैया यहाँ पर देखिए इन्होंने बताया कि बीवी अगर नाराज़ हो जाए तो उसको कैसे पटाया जा सकता है, कैसे मनाया जा सकता है। देखिए इन्होंने बता दिया, देख सकते हैं। तो भैया आपके माइंड में कोई भी सवाल है ना भैया, आप यहाँ से पूछ लीजिए, बहुत अच्छा फीचर्स है। अब मान लीजिए कि अगर आप कोई सवाल पूछते हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं पूछता हूँ आपके सामने, देखिए बी एफ, ये देखिए बी एफ कैसे, मैं चलिए बी एफ हटाते हैं, ये देखिए जी एफ कैसे पटाएं, ये देखिए मैंने आपके सामने एक सवाल पूछा जीएफ कैसे पटाएं, यहाँ पे मैंने सवाल भेज दिया। अब देखिए दोस्तों इन्होंने सवाल का जवाब भी दे दिया। यहाँ पे देखिए आई सी जीएफ कैसे पटाएं, यहाँ पे देखिए दस बात बता दिए, ऐसे करो जीएफ पट जाएगी। यहाँ पे आपके सामने देख लीजिए भैया, देख लीजिए लाइव प्रूफ देख लीजिए। अब मान लीजिए दोस्तों आपने सवाल पूछा एंड आपको ये इंग्लिश में रिप्लाई देंगे और आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आता है, तो दोस्तों आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। इसके लिए क्या कीजिएगा, आप क्या कीजिएगा, जो भी क्वेश्चन आप पूछिएगा और ये जो भी रिप्लाई करेंगे, मान लीजिए इन्होंने ये रिप्लाई किया, तो आप क्या कीजिएगा, इनके मैसेज का एक बार लॉन्ग प्रेस कीजिएगा।
लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर देखिए आपको कॉपी करने का ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर। तो आप दोस्तों कॉपी पे क्लिक करके इनके मैसेज को कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप क्या कीजिएगा, गूगल क्रोम में आ जाइएगा। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सर्च कीजिएगा इंग्लिश टू हिंदी। उसके बाद गाइस यहाँ पर जो अभी आपने कॉपी किया है व्हाट्सएप का उसको पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखिए नीचे आपको मिल जाएगा, इन्होंने बोला है अच्छा जीएफ कैसे पटाएं, चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे पटाएं। यहाँ पर देखिए उसकी बातें सुने और उसकी रुचियों में दिखाएं, सहायता और ये करें। और ये देखिए एक क्वालिटी टाइम बिताएं, मतलब उसके साथ टाइम बिताएं, ईमानदार रहें, खुलकर बातें करें, अपना स्नेह और प्यार दिखाएं, मज़ेदार बातें करें, धैर्य रखें। देखिए इन्होंने कई सारे बात बता दी है। और यहाँ पे देखिए कुछ शौक और जुनून में दिलचस्पी दिखाएं, तो मतलब कि ये हर बात बता रहा है दोस्तों। देखा, यानी हर एक सवाल का जवाब देने के लिए आ गया है आपके लिए व्हाट्सअप में मेटा एआई वाला फीचर्स। तो देखा दोस्तों कितना बड़ा फीचर्स है ये आपके लिए। और बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि भैया मैं इसको हटा दूं हटा दूं। तो देखिए भैया हर किसी का अलग-अलग रुचि है, इंटरेस्ट है। वैसे तो ये फीचर्स मुझे बहुत अच्छा लगा है, हर किसी को अच्छा लग रहा है, बट आपके लिए भैया आपको शायद इंटरेस्ट ना हो। अगर मान लीजिए ये आपको फीचर्स चाहिए तो आप क्या कीजिएगा, प्ले स्टोर पे जाकर के अपने व्हाट्सअप को क्लिक सर्च कीजिएगा और व्हाट्सअप पे क्लिक करके अपने व्हाट्सअप को एक बार यहाँ से अपडेट कर लीजिएगा। बट अब फाइनली दोस्तों हम बात करते हैं कि ये फीचर्स, ये जो, अ, whatsapp meta AI features है, इसको अगर आपको यूज नहीं करना है तो आप इसको कैसे हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, कैसे हटा सकते हैं ये वाला मेटा एआई। तो देखिए दोस्तों अगर इसको हटाना है ना तो उसके लिए दोस्तों, दोस्तों आपको क्या करना है बता देता हूँ। आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, अपना व्हाट्सअप ओपन कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट मिलता है, आप थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन मिलेगा, चैट पे क्लिक कीजिएगा। चैट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको चैट बैकअप का एक ऑप्शन मिलेगा, चैट बैकअप पे क्लिक कीजिएगा। चैट बैकअप पे क्लिक करना तो सबसे पहले अपने व्हाट्सअप का आप बैकअप ले लीजिएगा। ध्यान दीजिए, सबसे पहले आप अपने व्हाट्सअप का बैकअप ले लीजिएगा। बैकअप जब आप ले लोगे उसके बाद आप अपने व्हाट्सअप को क्या कीजिएगा, अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। आप अपने व्हाट्सअप को इसको अनइंस्टॉल कर दीजिएगा बैकअप लेने के बाद। अनइंस्टॉल जब आप कर दोगे उसके बाद दोस्तों आप क्या कीजिएगा, गूगल क्रोम ओपन कीजिएगा एंड यहाँ पर सर्च बॉक्स में जाइएगा और सर्च कीजिएगा WhatsApp old version. WhatsApp old version आप जब आप सर्च करोगे आपको पहला नंबर का ये वेबसाइट मिल जाएगा, आप इसको ओपन कीजिएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर देखिए दोस्तों व्हाट्सअप में मेटा एआई वाला फीचर्स जो है वो आपको अप्रैल के महीने में आया है, यानी चौदह अप्रैल, बारह अप्रैल ये सब के बाद आया है। तो आप क्या कीजिएगा, अप्रैल का कोई भी व्हाट्सअप का वर्जन डाउनलोड मत कीजिएगा, आप मार्च का डाउनलोड कर लीजिएगा, उसमें आपको एआई वाला फीचर्स नहीं मिलेगा। उसके लिए आप नीचे आइएगा, यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको व्हाट्सअप के कई सारे वर्जन मिलेंगे, जैसे अप्रैल, चौदह अप्रैल, बारह अप्रैल, ग्यारह अप्रैल, नौ अप्रैल, बारह अप्रैल। तो मैंने आपको बोला आपको अप्रैल का नहीं डाउनलोड करना है, आपको मार्च का डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आप नीचे आइए, यहाँ पर नीचे आइए, यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको मिल जाएगा अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च, उनतीस मार्च, सत्ताईस मार्च, बाईस मार्च, इक्कीस मार्च, बीस मार्च, उन्नीस मार्च। तो आप मार्च में से कोई भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये बाईस मार्च वाला है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए ये वाला देख सकते हैं, ये ग्रीन, तो आप इस पर क्लिक करके दोस्तों आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों देखिए जब आप उसको डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डाल करके ओटीपी से वेरीफाई करोगे ना तो आपको मेटा एआई वाला फीचर्स नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा भैया आप क्यों हटाना चाहते हो, इतना अच्छा फीचर्स है, इतना कमाल का फीचर्स है, तो मैं तो रिकमेंड करूँगा भैया, मुझे तो अच्छा लगा। आपकी अगर हटाना है तो भैया आप अनइंस्टॉल करके और ओल्ड वर्जन को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको ये फीचर्स अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताइए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पसंद आया हो तो technical Sujeet ji को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद। देखते रहिए हमारे YouTube channel technical Sujeet ji channel को।